नमस्कार आप सभी को। आज के स्टूडियो में हम बात करेंगे Sainik School रिक्रूटमेंट की। तो जयपुर वालों के लिए या फिर कहें राजस्थान के जो कैंडिडेट्स हैं जो कि Sainik School में अप्लाई करना चाहते हैं, एज ए फैकल्टी काम करना चाहते हैं, तो आपकी जो नई एक आपकी जो ओपन हुई है Sainik School श्री भवानी निकेतन, तो उसमें आपका जो एडवर्टीज़मेंट आ चुका है। लगभग इसमें पोस्ट जो है एक बार के लिए Contractual है, Temporary है और एक दो पोस्ट जो है परमानेंट है। यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कौन कौन सी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, किस तरह से अप्लाई करेंगे, क्या कुछ जो प्रोसेस रहेगा आपका सिलेक्शन तक का। तो यहाँ पर ये VACANCY NOTIFICATION आपका आ चुका है Sainik School vertical Shri Bhawani Niketan public school affiliated by Sainik Schools Society. इसमें आपकी जो पोस्ट है PGT के लिए सब्जेक्ट आप देख सकते हैं, Contractual है, वैकेंसी एक एक आपकी यहाँ पर मेंशन की हुई है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी यहाँ पर मेंशन है। PGT IP की यहाँ पर है। इसके अलावा TGT की पोस्ट है, TGT में भी सब्जेक्ट मेंशन है। आर्ट मास्टर के लिए है, लैब असिस्टेंट के लिए है, म्यूज़िक टीचर की यहाँ पर पोस्ट है, परेड मास्टर की है, PT इंस्ट्रक्टर की है, सभी यहाँ पर Contractual यहाँ पर है। काउंसलर की पोस्ट है, रिसेप्शनिस्ट की पोस्ट है, ड्राइवर की, क्वार्टर मास्टर की, इसके अलावा hostel superintendent male and female matron के लिए या वार्ड बॉय के लिए, नर्सिंग असिस्टेंट की यहाँ पर आपकी Contractual नहीं है। एज लिमिट भी आपकी यहाँ पर मेंशन की हुई है और आप जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जो आपको फॉर्म फिल करना है वो किस तरह से ऑनलाइन है या ऑफलाइन, तो इसके लिए आपका ऑफलाइन है मोड। इसके लिए फॉर्म आपको लिंक यहाँ पर मिल जाएगा, आप डाउनलोड कर सकते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट से भी ले सकते हैं, टेलीग्राम पर भी मिल जाएगा। वो आपको फॉर्म फिल करके जो ये स्कूल जहाँ पर है आपकी ये Sainik School Maharao Sekhaji circle, Sikar road, Chomu Puliya के पास, तो जहाँ आपको जा कर के पूरा फॉर्म फिल करके जमा करवाना है। साथ में आपको जो है पोस्टेज स्टाम्प भी यहाँ पर मेंशन्ड है, ये देख लीजिएगा। साथ ही साथ आपको जो है DD भी बनवाना होगा, नॉन रिफंडेबल रहेगा। फाइव हंड्रेड रुपीज़ है जनरल कैटेगरी के लिए, OBC के लिए two hundred, two hundred fifty rupees है SC ST category के लिए। और यहाँ पर जो हम बात करें कौन से बैंक, बैंक का करवाना आपको, ये आपका जो IOB बैंक है यहाँ पर सीकर रोड में इसका। नेक्स्ट ये है कि आपको जो लास्ट डेट यहाँ पर है वो ज़रूर ध्यान में रखी है। Last date of receipt of application है फिफ्टींथ जनवरी तक यहाँ पर है। और mode of receipt of application जो रहेगा वो आपका ऑफलाइन रहेगा, पोस्ट से भी आप भेज सकते हैं।
तो स्पीड पोस्ट से या फिर इंडियन पोस्टल सर्विसेज से, रजिस्टर पोस्ट पोस्ट से, है ना। नेक्स्ट आपका है बाय हैंड एप्लीकेशन जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं होगी यहाँ पर। नेक्स्ट आपका जो यहाँ पर उन्होंने जो फॉर्मेट दिया हुआ है उसी में आपको फिल करनी है डिटेल्स। यहाँ पर आपका जो मोड ऑफ सिलेक्शन रहेगा वो किस तरह से रहेगा, एग्जाम टेस्ट यहाँ पर होगा। एग्जाम टेस्ट के बाद में जो एक डेमो भी यहाँ पर होगा, ये भी आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा। Only shortlisted candidates who fulfill eligibility criteria based on essential qualifications will be called for written exam, skill test and interview as applicable. Skill test and interview will be conducted after written exam. Written exam के बाद ही आपका स्किल टेस्ट, इंटरव्यू, डेमो जो हम कह सकते हैं। स्किल टेस्ट जो रहेगा वेरियस पोस्ट के लिए जो वेरी करेगा। नेक्स्ट है selection will be made based on performance, written test, skill test and practical test and interview. अब हम बात कर रहे हैं जैसे कि यहाँ पर जो आपका डेमो रहेगा, तो यहाँ पर ये जो जैसे ही वैकेंसी की आ, के बारे में बात होती है उसके जस्ट नीचे आपको रेड फॉन्ट्स में यहाँ पर मेंशन किया हुआ है कि candidates should be prepared to appear in class demonstration test along with lesson plan of 20 minutes if cleared the written exam. Written exam के बाद में आपका ये होगा class 11th and respective subject. ये बेसिकली जो है आपका जो टीचिंग पोस्ट है आपकी उसके लिए है। नेक्स्ट यहाँ पर है candidates for counsellor will be required to conduct counselling session for class 11th on P O C S O related issues, POCSO जो है इस पर। अब हम एक बार इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म की भी बात कर लेते हैं। तो ये इसका एप्लीकेशन फॉर्म है, तो ये आप डाउनलोड कर लीजिएगा, प्रिंट कर लीजिएगा, इसको फिल करके आपको सेंड करना है, ये आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा। साथ में जो पूरा एडवर्टीजमेंट है उसको अच्छे से आप रीड रीड आउट कीजिएगा। उसके बाद आपको लगे एलिजिबिलिटी या फुलफिल कर रहे हैं तो आप यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ी भी जो है, क्योंकि आपको डीडी बनवाना है। इसके अलावा इस तरह के वैकेंसीज़ की जानकारी के लिए ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल के साथ साथ आपको जो Telegram Channel है वहाँ पर भी आप अपडेट्स दे सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.